स्टूडेंट, मैं हूँ रीना, आप देख रहे हो REENA ACADEMY चैनल। आप सभी का मेरे चैनल में स्वागत है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को भी दबाइए ताकि मेरी अगले वाले आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। मैं अपने आज के इस वीडियो में आपके लिए लाई हूँ NCERT class सेकेंड हिंदी पुस्तक रिमझिम का पाठ नंबर आठ यानी लेसन एट, इसका नाम है, शीर्षक है तितली और कली। बच्चों, ये एक कविता है। अब इस वीडियो के अंत तक हम इस कविता को पढ़ेंगे, इसका अर्थ समझेंगे और इसके प्रश्न अभ्यास को करेंगे। तो आइए हम कविता को पढ़ते हैं और इसका अर्थ समझते हैं। हरी डाल पर लगी हुई थी नन्ही सुंदर एक कली, तितली उससे आकर बोली तुम लगती हो बड़ी भली। यानी इसका अर्थ होगा बच्चों कि एक हरी डाल थी और उस डाल पर नन्ही सी सुंदर सी यानी बहुत ही छोटी सी और प्यारी सी एक कली खिली हुई थी। कली यानी फूल की कली। तो तितली जो थी, एक तितली थी, देखिए बच्चों यहाँ पे तितली है। तो तितली आ करके उस कली से बोली कि तुम बहुत ही भली लगती हो, यानी तुम बहुत अच्छी लगती हो। अब जागो तुम आंखें खोलो और हमारे संग खेलो, फैले सुंदर महक तुम्हारी महके सारी गली गली। यानी वो जो तितली थी वो कली से बोली कि कली अब तुम जाग जाओ और अपनी आंखें खोल दो, यानी तुम कली हो, पूरा खिलकर फूल बन जाओ। यानी जब तक कली रहती है, फूल की कली रहती है तो वो बंद रहती है, यानी वो अपनी आंखों को बंद रखती है। तो यहाँ पे जो कवि है उन्होंने यहाँ पे कली को आंखों से, मतलब आंखों की तुलना की है कली से, यानी कली को आंख बताया है कि आंखें जब बंद रहती है तो कली के समान रहती है। तो उसने कहा तितली ने कि तुम जो है जाग जाओ और अपनी आंखें आंखों को खोल दो, यानी तुम खिलकर फूल बन जाओ और हमारे संग आकर के खेलो। और तुम्हारे फूल बनने से, आंख को खोलने से, खिल जाने से तुम्हारी जो महक है, सुंदर सी महक है, वो पूरी गली गली में, सारी गली में फैल जाएगी, यानी पूरी गली महकने लगेगी। कली छिटक कर खिली रंगीली, तुरंत खेल की सुनकर बात, साथ हवा के लगी भागने, तितली छूने उसे चली। यानी जब कली ने तितली की बात को सुना तो वो तुरंत जो है छिटक कर यानी फैल कर रंगीन रंग बिरंगी फूल खिल गई। और वो क्यों खिली? क्योंकि उसने तितली से खेलने की बात सुनी थी। तितली के साथ खेलने की बात सुनकर वो रंगीन कली जो है तुरंत खिल गई और उसकी जो महक थी, जो फूल की महक थी, वो हवा के साथ दूर दूर तक भागने लगी और तितली जो थी उस महक को छूने के लिए उसके पीछे पीछे चल पड़ी। तो बच्चों ये थी कविता और इसका अर्थ। अब हम इसके प्रश्न अभ्यास को करेंगे।
कविता से तितली कली के पास क्यों गई थी? इसका उत्तर आप लिखोगे खेलने के लिए, यानी तितली कली के पास खेलने के लिए गई थी। दूसरा प्रश्न है, तितली और कली ने क्या खेल खेला? तो इसका उत्तर लिखोगे पकड़म पकड़ाई का खेल, यानी तितली और कली ने पकड़म पकड़ाई का खेल खेला। अब तीसरा प्रश्न है, तितली के क्या कहने पर कली खुश हो गई? इसका उत्तर आप लिखोगे, तितली के खेलने की बात सुनकर कली खुश हो गई। अब नेक्स्ट है, अंदाज़ा लगाओ, तितली कली के पास कब गई होगी? तो बच्चों, कली जो है सुबह ही बनी रहती, कली सुबह के बाद जो खिलकर फूल बन जाती है। तो इस तरह से हमने कविता में भी पढ़ा था। तो यहाँ पे आप लिख, सुबह पे सही का निशान लगाओगे, यानी तितली कली के पास सुबह गई थी। तो तुमने समय का अंदाज़ा कैसे लगाया? इसका उत्तर आप लिखोगे कविता को पढ़कर। कविता में हमने पढ़ा था ना, इसलिए हमको समय का अंदाज़ा हुआ। अब अगला है दो दो बार। गली गली का मतलब है सारी गलियाँ। कली कली का मतलब है सारी कलियाँ। अब नीचे लिखे शब्दों का इस्तेमाल करते हुए वाक्य बनाओ। घड़ी घड़ी, जगह जगह, घर घर और डाल डाल। तो बच्चों, ये देखिए घड़ी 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 का अर्थ है हर पल। तो इसका हमने वाक्य बनाया, नेहा तुम घड़ी घड़ी शरारत क्यों करती हो? दूसरा है शब्द जगह जगह, इसका अर्थ होगा हर जगह। तो इसका वाक्य हमने बनाया, स्टेशन पर जगह जगह गंदगी थी। तीसरा है घर घर, इसका अर्थ होगा हर घर में। तो हमने सेंटेंस यानी वाक्य बनाया, दीपावली में घर घर दीप जलाए जाते हैं। अब है लास्ट डाल डाल, इसका अर्थ है हर डाल पर। इसका हमने वाक्य बनाया, बंदर डाल डाल पर कूद रहा था। अब अगला है मिलते जुलते शब्द। कविता में से वे शब्द ढूंढो जो सुनने में कली जैसे लगते हैं, जैसे कली भली। तो नीचे दिए गए शब्दों जैसे कुछ शब्द अपने मन से जोड़ो। तो यहाँ पे बोलो लिखा है तो हम लिखेंगे खोलो, जोड़ो। तितली लिखी है तो तितली में हम नीचे लिखेंगे रंगीली, चमकीली। डाल लिखा है तो नीचे हम लिखेंगे चाल और हाल। अब नेक्स्ट है महके सारी गली गली। तो महक तुम्हें अच्छी भी लग सकती है और बुरी भी। तो अच्छी लगने वाली महक को कहेंगे खुशबू, सुगंध। बुरी लगने वाली महक को कहेंगे बदबू, दुर्गंध। ऐसी चीज़ों के नाम लिखो जिनकी महक तुम्हें पसंद है और जिनकी पसंद नहीं है। तो यहाँ पे दो कॉलम है। इस कॉलम में पहले में हम लिखेंगे पसंद है, दूसरे में लिखेंगे पसंद नहीं है। तो किसकी महक पसंद है? फूल की, इत्र की, इत्र यानी सेंट, नहाने वाला साबुन और क्रीम की, इनकी महक पसंद है और इनकी महक नहीं पसंद है। तो ये है सड़ा फल, अंडा, मछली या फिनायल या नीम का तेल।
तुम्हारे आसपास ऐसे कौन कौन से फूल हैं जिनकी बहुत तेज महक है? तो उत्तर है गुलाब, मालती और रात रानी के फूल। फूलों के नाम अपनी भाषा में लिखो। ये हमने लिखा है अपनी भाषा में, जैसा हमारे घर पे बोला जाता है। और तुम्हारे घर में किस किस तरह की महक आती है? जैसे साबुन या तेल की महक गुसल खाने से तो फूल, क्रीम, साबुन, इत्र, इन सब चीजों की महक हमारे घर में आती है। अब आगे है तुम्हारी बात। खेलने के लिए कली तुरंत जाग गई थी। तुम किस काम के लिए तुरंत जाग जाओगी और किस काम के लिए जागना पसंद नहीं करोगी, क्यों? तो आगे हम लिखेंगे, इसमें देखिए दो कॉलम बने हैं, जागेंगे, नहीं जागेंगे। तो खाने के लिए, पढ़ने के लिए, खेलने के लिए और स्कूल जाने के लिए लिए जागेंगे, यानी इन सब कामों के लिए हम जागेंगे और नहीं जागेंगे ठंडी के कारण, कोई काम करने के लिए, दुकान पर जाने के लिए या फिर दूध पीने के लिए। इन कामों के लिए हम नहीं जागेंगे क्योंकि दूध पीना पसंद नहीं है और दुकान पर जाना हमें नहीं पसंद है। कोई काम भी नहीं करना चाहते हैं कभी-कभी और ठंड के कारण भी नहीं जागना चाहते हैं। इन सब कामों के लिए हम नहीं जागना चाहेंगे। अब आगे है रंग बिरंगी हरी डाल पर लगी हुई थी नन्ही सुंदर एक कली। कविता में पौधे की डाल हरे रंग की बताई गई है। नीचे लिखी चीजें किन किन रंगों की हो सकती है? देखिए यहाँ पे लिखा है तितली, तो तितली रंग बिरंगी होती है। बैगन, बैगन बैंगनी कलर का होता है यानी बैंगनी रंग का। पेंसिल भी रंग बिरंगी होती है। कुर्ता रंगीन होता है। संतरा नारंगी और सूरजमुखी पीली, लड्डू पीला, प्याला सफेद, साग हरा और मिट्टी मिट्टी काली और भूरी होती है। तो बच्चों ये हमारा पूरा कविता, उसका अर्थ और हमने प्रश्न अभ्यास को कर लिया। Okay, thank you.